हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है नॉलेज ऑल अबाउट के इस वीडियो में। मैं हूं श्रवण पटवा। आज हम सभी जानेंगे SBI Apprenticeship का ऑनलाइन फॉर्म Mobile और कंप्यूटर से कैसे भर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन से प्रिंट तक योग्यता, फीस, सिलेबस और संपूर्ण जानकारी वीडियो को अंत तक देखें। जो लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें तथा साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लें, क्योंकि हमारे द्वारा दी गई हर नोटिफिकेशन आप तक जल्दी मिल जाए। दोस्तों, इस तरह आप देख सकते हैं कि भारतीय स्टेट बैंक के द्वारा यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें आवेदन का ऑनलाइन पंजीकरण 20/11/2020 से 10/12/2020 तक रखा गया है। ऑनलाइन परीक्षा संभावित तिथि जनवरी 2021 में हो सकती है। यह प्रशिक्षण हेतु यह प्रशिक्षण हेतु भारतीय नागरिकों से आवेदन आमंत्रित किया गया है। उम्मीदवार केवल एक राज्य में प्रशिक्षण के लिए आवेदन कर सकते हैं। पंजीकरण की प्रक्रिया तभी पूरी होगी जब बैंक में ऑनलाइन तरीके से शुल्क का भुगतान अंतिम तिथि को या उससे पहले कर दिया हो। साथ ही उम्मीदवारों से निम्नलिखित वेबसाइट यहाँ पे आप इस नोटिफिकेशन पे देख लें देख लें। बहुत सारे तीन चार अप्रेंट साइट जो दिए हैं अप्लाई करने के लिए। साथ ही प्रशिक्षण की राज्यवार सीटें, राज्यवार स्थानीय भाषाएं, जिलेवार प्रशिक्षण सीटें, आयु, शैक्षणिक योग्यता, प्रशिक्षण की अवधि, स्टाइपेंड, चयन प्रक्रिया, परीक्षा केंद्र, शुल्क और अन्य संबंधित मान मानदंड, इस सारे पीडीएफ सारे जानकारी इस पीडीएफ में आपको मिल जाएगी। मैं इस पीडीएफ को अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके जो है इसे अच्छे से देख लें। यहाँ पे स्थान, स्थानीय भाषा और प्रशिक्षण सीटों की संभावित संख्या जो है यहाँ प्रदर्शित की गई है, जिसमें आप देख सकते हैं राज्य, केंद्र शासित प्रदेश, भाषा और यहाँ पे S T, S C, O B C सारे वर्ग का यहाँ पे सीट दिया हुआ है। इस प्रकार आप जब इस पीडीएफ को स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन के समय अपने चयनित राज्य की एक निर्दिष्ट स्थानीय भाषा का चयन करना होगा। सीटों की संख्या जिलेवार ब्यौरा निम्नानुसार है, जहां प्रशिक्षण दिया जाएगा। उम्मीदवारों को पंजीकरण के समय आवेदित राज्य के किन्हीं भी तीन पसंदीदा जिलों को चुनने का विकल्प दिया जाएगा। इस प्रकार यहाँ पे राज्य, कुल सीट्स, जिलेवार प्रशिक्षण सीटें यहाँ पे दी हुई है, आप इस पीडीएफ में देख लें। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें आयु सीमा 31/10/2020 को न्यूनतम 20 वर्ष और अधिकतम 28 वर्ष तक रखा गया है, जिसमें आयु सीमा में छूट लागू भी है। जिनका उम्र इससे अधिक भी होगा तो उनको आरक्षण कोटे के हिसाब से आयु सीमा में छूट दिया गया है, उसका लाभ मिलेगा। साथ ही शारीरिक रूप से जो पीडब्ल्यूडी वाले हैं, ए सी वाले भाग को अच्छे से अध्ययन कर लें। शैक्षणिक योग्यता 31/10/2020 को किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से स्नातक उत्तीर्ण होना चाहिए। प्रशिक्षण की अवधि तीन वर्ष है। तीन वर्ष के बाद जो है आपका ट्रेनिंग जिस कार्यस्थल या जहां भी आपका पोस्टिंग मिला होगा वहां से आपको निकाल दिया जाएगा। यह कोई रेगुलर जॉब नहीं है, यह एक प्रशिक्षण है जो सिर्फ तीन वर्ष के लिए ही है। जिनका चयन इस अप्रेंटिसशिप प्रशिक्षण के लिए होगा उन्हें एक स्टाइपेंड भी प्रदान किया जाएगा, जिसमें पहले वर्ष पंद्रह हज़ार, दू, दूसरे वर्ष सोलह हज़ार पाँच सौ तथा तीसरे साल उन्नीस हज़ार रुपये का स्टाइपेंड प्रदान किया जाएगा। यह एक फिक्स स्टाइपेंड होगा, इसमें किसी भी प्रकार का कटौती नहीं किया जाएगा। जो यहाँ पे दिया दिया हुआ है उतना ही स्टाइपेंड मिलेगा और उसके अलावा ज़्यादा भी नहीं मिलेगा। इसमें साफ देख सकते हैं कि प्रशिक्षु किसी अन्य भत्ते और लाभ के लिए पात्र नहीं है। इसमें चयन प्रक्रिया ऑनलाइन लिखित परीक्षा और स्थानीय भाषा की परीक्षा के आधार पर होगा। इसमें जो है ऑनलाइन लिखित परीक्षा जो है ऑनलाइन लिखित परीक्षा ऑनलाइन वस्तुनिष्ठ प्रकार की संरचना इस प्रकार होगी। साथ ही इसमें जो सिलेबस दिया हुआ है यह बैंकिंग पैटर्न के हिसाब से दिया हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सिलेबस आपका यही है। सिलेबस को आप अच्छे से देख लें। कुल टोटल प्रश्नों की संख्या सौ होगा, अधिकतम अंक सौ होगा और आपका समयावधि एक घंटे का ही होगा। साथ ही इसमें एक बटा फोर माइनस मार्किंग भी दिया हुआ है। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए प्रश्न के लिए आवंटित अंक का एक बटा चार काटा जाएगा। तो कृपया इसका भी ध्यान रखा जाए आप लोगों के द्वारा।
इसमें जो है चयन दो प्रकार से होगी, पहला ऑनलाइन लिखित परीक्षा के माध्यम से और दूसरा जो है स्थानीय भाषा की परीक्षा के आधार पर होगा। तो स्थानीय भाषा के लिए आपको इस पीडीएफ के ऊपर में बताया गया है कि किस राज्य के लिए कौन सी स्थानीय भाषा का जानना आपके आपके जानकारी में होना चाहिए। आपको जो है स्थानीय भाषा का ज्ञान होना चाहिए जिस राज्य के लिए आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे। इस प्रकार ऑनलाइन परीक्षा जो है जनवरी 2021 में संभावित हो जाएगी। यहाँ पे परीक्षा केंद्र आप देख सकते हैं। इसमें आवेदन शुल्क सामान्य ओबीसी ईडब्ल्यूएस वाले लोग के लिए तीन सौ रुपये है और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पीडब्ल्यूडी के लिए किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं दिया गया है। ऑनलाइन आवेदन करने करने के लिए आप अपने फ़ोटो सिग्नेचर का जो यहाँ पे प्रारूप दिया हुआ है कि किस प्रकार आपका होना चाहिए, इसका आप अध्ययन कर लीजिए। फ़ोटो हाल ही की पासपोर्ट आकार की रंगीन फ़ोटो होनी चाहिए। सुनिश्चित करें कि फ़ोटो रंगीन व हल्के रंग की हो और जहाँ तक हो सके श्वेत बैकग्राउंड में हो। तो इस प्रकार का फ़ोटो और सिग्नेचर के बारे में यहाँ पे बताया गया है। सिग्नेचर भी आवेदक को काली स्याही वाली कलम से श्वेत कागज़ पर हस्ताक्षर करना है। हस्ताक्षर केवल आवेदक द्वारा, न कि किसी अन्य व्यक्ति द्वारा हस्ताक्षर होना चाहिए, ऐसा इसमें दिया हुआ है। इसमें स्कैनर का रिजोल्यूशन, फ़ोटो और हस्ताक्षर के बारे में सभी चीज़ें यहाँ पे दी हुई है। इस पीडीएफ को आप अच्छे से अध्ययन कर लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में इस पीडीएफ को डाल दूंगा। साथ ही वीडियो के अंत में मैं बताने वाला हूं कि यह अप्रेंटिस ट्रेनिंग क्यों करें। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखें और इस वीडियो को देखने में किसी भी प्रकार का स्किप बटन इस्तेमाल न करें। तो दोस्तों इसी के साथ मैं आपको आगे की प्रक्रिया में फॉर्म भर के बताने वाला हूं कि आप किस तरह यह फॉर्म भर सकते हैं। तो इसी के साथ फॉर्म भरना शुरू करते हैं। फॉर्म को भरने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहीं से डायरेक्ट जो है फॉर्म भरने वाले साइट पे चले आएंगे। तो इस तो इस तरह आप देख सकते हैं कि यह SBI स्टेट बैंक का इंटरफेस सामने दिखाई दे रहा है। इसमें click here to new registration वाला भाग दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। साथ ही यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट इवेंट्स दिया हुआ है, इसका भी आप अध्ययन कर सकते हैं, जो पीडीएफ में भी दिया गया है। तो click here to new registration पे क्लिक करें।
क्लिक करने के बाद आपका जो है इंटरफेस इस प्रकार दिखाई देगा। दोस्तों यदि जो लोग Mobile से इस फॉर्म को भरना चाहते हैं वो अपने Mobile को लैंडस्केप मोड में रखकर ही इस फॉर्म को भर पाएंगे। पोर्ट्रेट मोड में जो है इसका पेज ओपन नहीं होगा, नहीं हो पाएगा, शो नहीं करेगा। Mobile को लैंडस्केप मोड में करके ही आप इसको Mobile के माध्यम से भर पाएंगे। तो इसमें आपको इस तरह देख सकते हैं कि पांच चरणों में इसका रजिस्ट्रेशन जो है कंप्लीट होगा या फॉर्म आप भर पाएंगे। सबसे सबसे पहला है बेसिक डिटेल्स, सेकंड है फोटो एंड सिग्नेचर, थर्ड है डिटेल्स, फोर्थ है प्रीव्यू, लास्ट में जो है पेमेंट ऑप्शन है। इसमें जो है first name, confirm first name, middle name, last name और यहाँ पे फुल नेम आपको दिखाई देगा, Mobile नंबर और alternative mobile number, email ID. इस प्रकार इसको भरने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। इसमें वही Mobile नंबर और ईमेल आईडी का उपयोग करें जो आप रेगुलरली यूज करते हैं। यहाँ पे ईमेल आईडी को भरते समय डोमेन का डोमेन नेम आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, आपका किस डोमेन नेम से ईमेल आईडी बना हुआ है। साथ ही यहाँ पे कैप्चर कोड का फिलअप करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। एक बात और बताना चाहूँगा कि सभी लोग जो फॉर्म फिलअप करते हैं, नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम, उसको सभी फॉर्म को ना कैपिटल लेटर में ही भरें। उस पर भरने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करें। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद जो है आपको एक मैसेज डिस्प्ले किया जाएगा, are you sure the data entered is correct. यदि आप श्योर हैं तो ओके पे क्लिक करें, अन्यथा कैंसिल पे करके आप फिर से अपने डाटा को सुधार सकते हैं। तो ओके बटन पे क्लिक करें, सभी सही है तो। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद जो है आपको इस प्रकार का इंटरफेस सामने प्रदर्शित होगा, जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड दिखाई देगा। उसके बाद नीचे आपको फोटोग्राफ के लिए एक यहाँ पे नोट दिया हुआ है, इसको आप अच्छे से देख लें। साथ ही यहाँ पे स्कैनेड फोटोग्राफी और फोटो के लिए यहाँ पे अपलोड करने का ऑप्शन दिया हुआ है और साथ ही guidelines for scanning the photograph and signature और फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर के लिए गाइडलाइंस भी दिया हुआ है, तो इसका आप अध्ययन कर लें। और साथ ही यहाँ पे देख सकते हैं कि signature not be capital block letter, signature जो है आपका कैपिटल लेटर में नहीं होना चाहिए, इसका भी ध्यान आपको रखना है।
दोस्तों फ़ोटो एंड सिग्नेचर के अपलोड वाले भाग में आप इस प्रकार का एक एरर मैसेज दे सकते हैं, file file name space not allowed और इनवैलिड इमेज फॉर्मेट और invalid extension salt not allowed to upload. तो इस प्रकार आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं फाइल नेम इस प्रकार का दिया था जिसमें एस के के बाद एक स्पेस है, उसके बाद पिक लिखा हुआ है और यहाँ पे फोटोग्राफ, ये फोटोग्राफ है, सिग्नेचर वाले भाग में यहाँ पे स्पेस नहीं है, इसलिए यहाँ पे ये अपलोड ले लिया है। तो इस प्रकार आप यहाँ पे जो फाइल नेम देंगे विदाउट स्पेस के देना है, स्पेस देंगे तो आपको इस प्रकार का रेड कलर का एक मैसेज शो करेगा। तो इस प्रकार आप जो है यहाँ पे चूज फाइल पे आपको ले जाके मैं दिखा रहा हूँ कि इस प्रकार जो फाइल नेम है, देखिए एस के के बाद एक अंडरस्कोर लगा हुआ है, उसके बाद सिग्नेचर है, यहाँ जो है एक स्पेस है, तो यहाँ पे स्पेस नहीं देना है आप लोग को, नहीं तो उसी प्रकार का एक मैसेज शो करेगा। इस प्रकार फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको बेसिक डिटेल्स का फॉर्म शो करेगा जिसमें आपको भरना है। इसमें आप किस राज्य के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ऑफिशियल लैंग्वेज वहाँ का क्या है यहाँ पे शो कर देगा। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे दिया हुआ है कि रीड राइट एंड स्पीक जो है ऑफिस स्पेसिफाइड लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए। आप जिस राज्य के लिए अप्लाई करने वाले हैं वहाँ का जो लैंग्वेज है आपको पढ़ना, लिखना और बोलना आना चाहिए। साथ ही यहाँ पे आप डिस्ट्रिक्ट किस किस डिस्ट्रिक्ट में तीन जो डिस्ट्रिक्ट दिया हुआ है सिलेक्शन के लिए, प्रशिक्षण के लिए, उसका आपको यहाँ पे चयन करना है। उसके बाद आपको कैटेगरी यहाँ चयन करना है। सब कास्ट आपके जाति प्रमाण पत्र में दिया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं sub caste mention in the caste certificate पे होना चाहिए। क्या आप डिसेबिलिटी हैं या नो या यस या नो पे क्लिक करना है। यदि यस करेंगे तो आपको उसके बहुत सारे टाइप्स ऑफ डिसेबिलिटी और डिग्री ऑफ डिसेबिलिटी का बहुत सारा ऑप्शन आएंगे। यदि जो डिसेबिलिटी वाले हैं यस पे क्लिक करें, नहीं है तो नो पे क्लिक करें। उसके बाद आपका जो है बहुत सारा ऑप्शन जो है डिसेबल हो जाएगा। साथ ही आप यहाँ पे आप किस धर्म से हैं उसका चयन कर लीजिए। उसके बाद माइनॉरिटी कम्युनिटी किससे हैं, यस या नो पे इसका भी क्लिक कर लें। नेशनलिटी आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं उसका चयन करना है। एग्जामिनेशन सेंटर के लिए तीन ऑप्शन दिया हुआ है उसका आपको चयन करना है। यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ का चयन करना है, gender, marital status, father's name, mother's name, इसको फिल करने के बाद जो है आपको यहाँ पे स्टेट सिलेक्शन करना है। उसके बाद परमानेंट एड्रेस के लिए यहाँ पे एक चेक बॉक्स दिया हुआ है, यदि सेम है तो चेक बॉक्स को एक्टिव कर दे। उसके बाद यहाँ पे इसको फिलअप नहीं करना होगा। जो एस टी एस सी वाले हैं यहाँ पे देखिए अमाउंट एप्लीकेशन फीस जो है यहाँ पे नील दिखाई दे रहा है। आपका वहाँ पे कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पे चयन होगा कि आपका एग्ज़ाम फीस पे करना है या नहीं करना है। तो मैं इस फॉर्म को फिलअप कर लेता हूँ। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट या वैलिडेट योर डिटेल्स पर क्लिक करें। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे बेसिक डिटेल्स के बाद क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और लोकल लैंग्वेज का डाटा फिल करना है। क्वालिफिकेशन में आपका एडुके एजुकेशन क्वालिफिकेशन अस इकतीस दस दो हज़ार बीस, डिग्री के डिग्री के बाद ग्रेजुएशन का भरना है या ग्रेजुएशन का भरना है, साथ ही अदर्स का कोई है तो उसको भी भरना है। और यहाँ पे दिया हुआ है कि क्या आपके पास इन योग्यताओं की समाप्ति के बाद प्रशिक्षण या नौकरी का अनुभव है, तो यस या नो पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे दिया है कि क्या आप अप्रेंटिसशिप से गुजर चुके हैं या एसबीआई में या किसी अन्य में संगठन में पहले या पीछे के अनुसार प्रशिक्षण अधिनियम 1961 के रूप में क्या आप पहले प्रशिक्षण प्राप्त कर चुके हैं, यस या नो पे क्लिक करना है। उसके बाद क्या आप में शैक्षणिक योग्यता करने के इच्छुक हैं, J A I I B, C A I I B during three years apprenticeship engagement in the bank, तो यस या नो पे क्लिक करना है आपको। उसके बाद वर्क एक्सपीरियंस यदि आपके पास है, स्टार्ट फ्रॉम प्रेजेंट एम्प्लॉय। उसके बाद आपको जो है लैंग्वेज, जो लैंग्वेज आपको स्थानीय लैंग्वेज आती है जैसे हिंदी, तो इसमें रीड राइट स्पीक इसको चेक बॉक्स को एक्टिव करना है। यहाँ पे लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको जो है save and validate your details पे क्लिक करना है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
सेव एंड नेक्स्ट बटन पर क्लिक करने के बाद जो है आपको इस प्रकार का एक फॉर्म दिखाई देगा, जिसमें आपको फोटोग्राफ के नीचे I confirm that this my photo एक चेक बॉक्स रहेगा, उस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। अपनी बेसिक डिटेल्स को देखने के बाद सारे फॉर्म जो आप फिलअप किए हैं सारे डेटा सही है नहीं, I agree पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर चेक बॉक्स होगा, उसको एक्टिव कीजिएगा। उसके बाद यहाँ सिग्नेचर के लिए भी आएगा, I confirm this that my signature, इस पर क्लिक करना है। फोटोग्राफ के पास चेक बॉक्स को एक्टिव करना है, सिग्नेचर के पास भी चेक बॉक्स को एक्टिव करना है, I agree पे क्लिक करना है। उसके बाद फाइनल सबमिट बटन पे आपको क्लिक करना है। फाइनल बटन पे क्लिक करने से पहले आपको जो है are you sure the no change edit application will be allowed after submit. Submit करने के बाद जो है किसी भी प्रकार का एडिट नहीं होगा। यदि आपको लगता है कि मेरे फॉर्म में किसी प्रकार का त्रुटि है तो बैक बटन पे जाके आप फिर से उस त्रुटि को सुधार सकते हैं। यदि आप श्योर हैं कि कोई भी गलती नहीं है तो ओके बटन पे क्लिक करके फाइनल सबमिट को कर देंगे, फॉर्म को सबमिट कर देंगे। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपको जो है फोटोग्राफ के ऊपर में प्रिंट एप्लीकेशन का एक इंटरफेस दिखाई देगा, उस पर आप क्लिक करके अपने फॉर्म को प्रिंट करके रख सकते हैं। दोस्तों, जो लोग सामान्य ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले हैं उनको अपना पेमेंट करना होगा, उसके बाद ही आपका फॉर्म जो है सबमिट होगा। एसटी एससी वाले लोग का शुल्क माफ़ था, इसलिए यहाँ पे पेमेंट ऑप्शन नहीं हुआ है। आप लोगों में पेमेंट का ऑप्शन आएगा, पेमेंट करने के बाद ही जो है आपका फॉर्म फाइनली सबमिटेड होगा। तो आप लोग अपना पेमेंट ऑप्शन पूरा कर लीजिएगा। दोस्तों, जो लोग अपने Mobile से इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो उनके पास इस प्रकार का मैसेज शो कर सकता है, this website is viewable only in landscape mode. इस प्रकार का मैसेज आपके Mobile में शो करेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दूंगा उस पर क्लिक करेंगे तो आपका यदि Mobile पोर्ट्रेट मोड पर रहेगा तो इस प्रकार का मैसेज शो करेगा। तो आपको अपने Mobile को लैंडस्केप मोड में करके इस फॉर्म को भरना हो भरना होगा, तभी आप Mobile से भर पाएंगे। जब आप अपने Mobile को लैंडस्केप मोड में कर लेंगे तो आपको इस प्रकार का दिखाई देगा। Mobile के माध्यम से इस फॉर्म को भरने के लिए आप अपने Mobile में गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद राइट हैंड साइड के टॉप में जो तीन डॉट डॉट बटन दिखाई दे रहा है उस पर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद जो है आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको डेस्कटॉप साइट को इनेबल कर लेना है। उसके बाद जो है आपको अपने Mobile को लैंडस्केप मोड में करके इस फॉर्म को भरना है।
मैं इस वीडियो में बताया था कि वीडियो के अंत में मैं बताऊंगा कि अप्रेंटिस ट्रेनिंग यह स्टेट बैंक का करना क्यों फ़ायदेमंद हो सकता है। जो अभ्यर्थी किसी जॉब की तैयारी कर रहे हैं तथा अभी तक सिलेक्ट नहीं हो पा रहे हैं, वे वहां ट्राई कर सकते हैं। दूसरा, दूसरी बात यह है कि यह सिर्फ तीन साल का ट्रेनिंग है, उसके बाद निकाल दिए जाएंगे, किंतु यहाँ से जो सर्टिफिकेट मिलेगा वह कहीं ना कहीं आपको ज़रूर काम में आएगा अप्रेंटिस सर्टिफिकेट अनुभव प्रमाण पत्र के तौर पे। साथ ही जिनके घर में फाइनेंशियल समस्या है और वो किसी दूसरे जगह काम की तलाश कर रहे हैं कर रहे हों, उनके लिए भी यह बेहतर सुनहरा मौका है कि वे यहाँ फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से परेशान हो और यहाँ पे ट्राई करें, जिसके माध्यम से यदि हो जाता है तो उनकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम थोड़ी सुधर सकती है। साथ ही जिनको तीन साल का बैंकिंग अनुभव प्रमाण पत्र लेना हो, उनके लिए भी यह अच्छी खासी मौका है। और अंत में जो यहाँ एसबीआई से अप्रेंटिस प्रशिक्षण प्राप्त कर लेंगे, उन्हें प्राइवेट बैंकों में यह प्रमाण पत्र निश्चय ही काम आएगा, क्योंकि वहाँ पे प्राइवेट बैंकों में जाने के बाद अनुभव प्रमाण पत्र की ज़रूरत पड़ती है। आजकल तो किसी भी काम के लिए बिना अनुभव वाले लोग को प्राथमिकता ही नहीं मिलता है। तो वैसे कंडीशनों में यह अप, यह जो है एसबीआई का अप्रेंटिसशिप फ़ायदेमंद हो सकता है। साथ ही दोस्तों, यदि आपको आपको फोटोग्राफ और सिग्नेचर का रिसाइज करने या साइज़ बनाने में किसी भी प्रकार का समस्या होगा तो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं एक वीडियो बनाया हूँ फ़ोटो रिसाइज करने का, उसको मैं डाल दूंगा, आप वहां से अपने फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर को रिसाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक अलग वीडियो के साथ। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा, लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.